बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalamu Walecum friends, welcome back to my channel Heena Be Healthy. Friend, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी जानकारी पे वीडियो लेकर आई हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपको ये जानकारी देने वाली हूँ, अगर आपका IUI procedure चल रहा है, जिसको हम मेडिकल भाषा में इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन कहते हैं, ये एक प्रोसीजर होता है जो इनफर्टिलिटी कपल्स को दिया जाता है जब वो बहुत सालों से ट्राई करते कंसीव करने के लिए, अगर उनको सफलता नहीं मिलती है, नेचुरली भी उन्होंने ट्रीटमेंट ले लिया फिर भी सफलता नहीं मिल रही है, तो डॉक्टर IUI की सलाह देते हैं। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये सलाह देने वाली हूँ, अगर आपका भी IUI ट्रीटमेंट चल रहा है तो आप कौन सी ऐसी टिप्स फॉलो कर सकते हैं जिससे आप अपने IUI के सक्सेस रेट को बढ़ा सकते हैं। मेरी एक पेशेंट है जिनके तीन IUI फेल हो गए हैं, तो मैंने उनको कुछ ऐसे टिप्स रिकमेंड की थी फोर्थ IUI में, तो उनका वो फोर्थ IUI सक्सेस रहा। तो वही सारे टिप्स मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, कैसे आप अपने IUI के सक्सेस रेट को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, आज का ये इंपॉर्टेंट वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो अगर आपको दिल से पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मेरी ये पेशेंट का नाम है शैला आलोक कुमारी। इनका यहाँ पे अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट भी देख सकते हैं फ्रेंड्स। सेवन वीक की इनकी प्रेगनेंसी अभी चल रही है। Good morning ma'am, this is Shaila from West Bengal. Ma'am, मेरा IUI सक्सेस हो गया आपके कारण। मेरी आपसे बहुत लेट बात हुई थी, तब तक मेरा IUI ट्रीटमेंट चालू हो गया था। घर वालों के प्रेशर के कारण करना पड़ा। मेरा पहले तीन IUI फेल हुआ, ये लास्ट था, इसमें नहीं हुआ तो डॉक्टर ने बोला आपको IVF कराना होगा। मेरी शादी को सेवन इयर्स हुए मैम। आपकी black raisin water and smoothie with seed cycling and hair wash trick and Kesari Kalp chyawanprash मैंने IUI के साथ कंटिन्यू रखा आपके कहने पर, और मुझे इस बार सक्सेस मिला। मैम आगे हेल्दी बेबी के लिए गाइड करो, हार्ट बीट आ गया है बेबी का। Thanks thanks ma'am for all time support. तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं शैला आलोक कुमारी ने अपना पॉजिटिव फीडबैक शेयर किया है अपनी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट के साथ में। इनका फोर्थ IUI सक्सेस रहा। क्या क्या टिप्स इन्होंने अपने IUI ट्रीटमेंट के साथ कंटिन्यू रखी थी, इन्होंने यहाँ पे मेंशन की है। Black raisin water, smoothie with seed cycling, hair wash trick and Kesari Kalp chyawanprash अपने हस्बैंड को दिया। तो फ्रेंड, अगर आपका भी IUI ट्रीटमेंट चल रहा है तो अपने IUI ट्रीटमेंट के साथ में आप ये सारे टिप्स को भी कंटिन्यू रख सकते हैं। फ्रेंड, IUI को सक्सेस करने के लिए एक साल पहले भी मैंने वीडियो बनाया था, अगर आप उसको भी फॉलो करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें डिटेल में बताई हुई हैं, अगर आप वो फॉलो करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। लिंक मैं आपको नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो फ्रेंड, मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में बताती हूँ कि IUI procedure होता क्या है। इसको हम मेडिकल भाषा में इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन कहते हैं। ये एक एडवांस तरीका है इनफर्टिलिटी कपल्स को संतान प्राप्ति करवाने का।
इसमें क्या होता है, महिलाओं को पीरियड के यानी माहवारी के दूसरे दिन से ओवुलेशन इंडक्शन दिया जाता है, यानी कि कुछ ऐसी मेडिसिन दी जाती हैं जो फाइव डेज़ खानी होती है। इस मेडिसिन से आपके एग्स बनते हैं और ग्रो होते हैं। पीरियड के नाइन्थ डे से आपका हर अल्टरनेट डेज फॉलिकुलर मॉनिटरिंग होता है, यानी कि टीवीएस मॉनिटरिंग के द्वारा ये देखते हैं कि अंडे कितने बने, कितने ग्रो हुए। एक अच्छे अंडे की साइज़ 20 से 22 एमएम की होती है। जब आपका एक एग या दो एग 22 से 20 एमएम का बन जाता है तो डॉक्टर आपको एक ट्रिगर शॉट देते हैं जिसको हम एचसीजी इंजेक्शन कहते हैं। ये ट्रिगर शॉट देने के बाद में 36 घंटे के अंदर आपका एग रप्चर हो जाता है। उसी 36 घंटे के अंदर अंदर डॉक्टर आपको क्लिनिक पे बुलाते हैं, हस्बैंड का सीमन वॉश करके इंजेक्ट करते हैं आपके वजाइना के थ्रू, और ये होता है IUI procedure. यानी कि सारी चीज़ें तो नेचुरली होती है, लेकिन डॉक्टर मॉनिटरिंग करते हैं कि एग कितना बना, कितना ग्रो हुआ, और स्पर्म्स को जो है वो वॉश करके अंदर डाला जाता है। वो इसलिए ताकि जो अच्छे स्पर्म हैं, अच्छी गुणवत्ता के स्पर्म्स हैं, उन्हीं को इंजेक्ट किया जाए ताकि वो जल्दी से जल्दी प्रेगनेंसी कंसीव करे। तो ये नेचुरल प्रोसेस है, थोड़ा एडवांस प्रोसेस है। इसमें इनफर्टिलिटी कपल्स को हेल्प की जाती है कंसीव करने के लिए। जैसे ही आपका IUI ट्रीटमेंट हो जाता है, डॉक्टर्स आपको कुछ ऐसी मेडिसिन्स देते हैं जो आपकी बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन को बढ़ा सके और आपका इम्प्लांटेशन सक्सेस हो सके। तो अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो IUI एक ऐसा प्रोसीजर है जो आपको गर्भ धारण करने में हेल्प करता है। लेकिन ऐसे बहुत से कपल्स हैं जो चार बार, सात बार, आठ बार भी IUI करवा चुके हैं, लेकिन उनको सक्सेस नहीं मिली है। तो आज का ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है। अगर आप लोग IUI करवाने जा रहे हैं तो उससे पहले आप ये सारे टिप्स को शुरू करना स्टार्ट कर दीजिए। पीरियड के पहले दिन से आप मेरी टिप्स को शुरू कर दीजिए और दूसरे दिन से डॉक्टर की मेडिसिन्स को शुरू कर दीजिए। इंशाल्लाह आपका भी IUI सक्सेस हो जाएगा। Black raisin water, woman special smoothie, seed cycling, hair wash tricks, socks वाली ट्रिक जो कि इम्प्लांटेशन में हेल्प करेगी। हस्बैंड को केसरी कल्प च्यवनप्राश दीजिए। ये सारी चीज़ें हेल्प करेंगे आपको IUI सक्सेस करवाने में। अब मैं आपको कुछ एडिशनल टिप्स दे देती हूँ। IUI procedure में हर अल्टरनेट डेज आपको अल्ट्रासाउंड के लिए जाना होता है जब तक आपके एग नहीं बन जाते। तो इस टाइम के लिए बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट ना हो, अपने माइंड को काम रखिए, खुश रहने की कोशिश कीजिए। अपने माइंड को बार बार ये संकेत दीजिए कि मेरा IUI सक्सेस हो जाएगा, मैं गर्भधारण कर लूँगी। पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीजिए, सीट्रस फ्रूट या सीट्रस जूसेस ज़्यादा पीजिए, फल फ्रूट का इंटेक ज़्यादा करें अपनी बॉडी में, वेजिटेबल सलाद का इंटेक अपनी बॉडी में ज़्यादा करें। क्योंकि फ्रेंड आप IUI procedure से गर्भ धारण करने के लिए जा रहे हैं तो सारा प्रोसीजर आपका मेडिसिन्स और इंजेक्शन से हो रहा है, तो नेचुरली आपकी बॉडी में क्या है, कुछ भी नहीं है। इसलिए आपको नेचुरली भी सारे न्यूट्रिएंट और प्रोटीन्स को अपनी बॉडी में डालना है ताकि आप IUI को सक्सेस कर सके। इसके लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा वेजिटेबल्स खाइए, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए, फल फ्रूट खाइए ताकि आपका IUI सक्सेस हो जाए। एक हेल्दी माँ ही एक हेल्दी बच्चे को जन्म देती है। भले ही आपका IUI ट्रीटमेंट चल रहा है, अपनी बॉडी का पूरा ध्यान रखें, डाइट का पूरा ध्यान दें, प्राणायाम करें, योगा करें और स्ट्रेस फ्री रहें। आई होप जिस तरीके से शैला ने कंसीव किया है आफ्टर थ्री IUI फेल्ड, आप भी कंसीव कर सकते हैं। आपके कितने भी IUI फेल हुए हैं फ्रेंड, अगर आप IUI procedure के लिए जा रहे हैं तो एक बार मेरी टिप्स को भी साथ में ज़रूर इंक्लूड करें। मेरी ये पेशेंट वैसे तो नेचुरली कंसीव करना चाहती थी, बट इनको अपॉइंटमेंट लेट मिला, जिस कारण से इनका IUI procedure स्टार्ट हो गया था, क्योंकि फैमिली का भी बहुत ज़्यादा प्रेशर था, शादी को सात साल हो गए थे। तो जब इनको मेरी अपॉइंटमेंट मिली थी, इनका IUI procedure just start ही हुआ था, तो मैंने इनको जितनी भी टिप्स बताई थी स्ट्रिक्टली इन्होंने फॉलो किया और इनको रिजल्ट भी मिल गया। आई होप फ्रेंड आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अपने ओवुलेशन डेज को ट्रैक करने के लिए simply Heena health Android application download कर लीजिए, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग मुझे मेरे अदर सोशल मीडिया साइट पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका अगेन लिंक नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप लोग मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हैं रिगार्डिंग योर इनफर्टिलिटी, तो आप सिंपली heenafaridi026@gmail.com पे मेल कर सकते हैं। आई वांट कंसल्टेशन, आगे का प्रोसीजर मेरी टीम आपको गाइड कर देगी। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अनदर न्यू टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।